Hello friends, welcome back in my channel with Anulekha. Mix content video के लिए चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिएगा। तो फिर चलते हैं हमारे आज नए टॉपिक की तरफ कि जो है papite ki sabji। यहाँ मैंने कच्चा पपीता लिया है, इसे मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेना है। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि पपीते में vitamin A भरपूर रहता है। तो अब मैंने लेना है एक कढ़ाई। ये मैंने कढ़ाई ले लिया है। अब इसमें मैं ऑयल ऐड कर दूँगी। ऑयल आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा कि आपको कितना ऑयल पसंद है अपनी सब्जी में। ये देखिए, ये ऑयल मेरा अब गर्म हो रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये मेरा दोस्तों मेरा ऑयल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी मेथी दाना। ये जो वन फोर्थ मैंने, अ, टीस्पून मेथी दाना लिया है, ये मेथी दाना मेरे पटकने लगे हैं। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी ज़ीरा। ज़ीरा मैंने वन टीस्पून लिया है। ये देखिए, जीरा भी मेरे अच्छे से फूट गए, पटक गए हैं। अब मैं इसमें अच्छ-, ऐड कर दूंगी हमारे दो बड़े हुए कटे हुए प्याज। ये देखिए, प्याज मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं इसे अच्छे से रोस्ट कर लूँगी। ये देखिए, अच्छे से रोस्ट कर लिया। अब मैंने चॉप्ड कटी हुई, बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली है। ये देखिए, हरी मिर्च मैंने एक बड़ी हरी मिर्च ली है बारीक कटी हुई, और मैं इसे अच्छे से रोस्ट करूँगी। अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी हमारे अदरक और लहसुन जो है उसका पेस्ट मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं इसे भी अच्छे से रोस्ट कर लूँगी। ये देखिए, आपको जैसे पता है दोस्तों कि vitamin A से भरपूर रहता है हमारा papaya मीन्स पपीता। तो ये papite ki sabji हमारे बच्चों से लेके बूढ़े तकों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये कच्चा पपीता हमारे सेहत के लिए बहुत अच्छा है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे हींग। हींग बहुत ज़रूरी है, ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया है पहले भी। ये हींग ऐड हो गई। अब मैं इसमें कटे हुए मेरे पपीते ऐड कर दूंगी। ये देखिए, ये पपीता ऐड हो गया। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूंगी। ये पूरे अच्छे से आपको मिक्स करना है। ये देखिए, इतने अच्छे से अभी आपको ये मिक्स करते रहना है। ये अब मैं इसमें हल्दी पाउडर जो हमारे हैं वो मैं ऐड कर दूंगी। ये देखिए, अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी हमारे नमक। नमक आपको स्वाद अनुसार ऐड करना है। ये देखिए, अब मैं इसे अच्छे से चला देंगे हम इसे। ये देखिए, अच्छे से मिक्स करना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें हमें मसालों की जो क्वांटिटी है अपने ये पपीते के अकॉर्डिंग आपको लेना है। जितने भी मैं पांचों मसाले मिक्स करूँगी कि आपके पपीते की क्वांटिटी, कच्चे पपीते की क्वांटिटी कितनी है, ठीक है। तो अब मैं ऐड कर दूँगी इसमें धनिया पाउडर। ये देखिए, ये धनिया पाउडर मैंने ऐड करना है। अब मैं ऐड कर दूँगी इसमें मेरी चिली पाउडर, मीन्स मेरा जो मिर्च पाउडर होती है वो ऐड करना है। ये मैंने ऐड कर दिया गरम मसाला। ये देखिए, अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। अब मैं इसे ढक के पका लूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए, अब मैं इसे अच्छे से ढक दूँगी। ये देखिए, अब मेरा ये पपीता ऐसे पक चुका है। ये देखिए, मैं अब इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये देखिए, आपको अब हल्के से इसको दबा के देखना है। ये देखिए, गल गया है मेरा पपीता, आप देख रहे हैं जैसे कि। ये देखिए, आप इसे और ज़्यादा गलाना चाहें तो फिर और ज़्यादा इसे पका लीजिएगा। अब मैं इसमें लेमन जूस है वो ऐड कर दूँगी। ये मैंने अपना लेमन जूस ऐड कर दिया है। ये देखिए, लेमन की जगह आप अमचूर भी ले सकते हैं अगर आपके पास नींबू नहीं है तो। मैंने यहाँ अमचूर भी लिया है, जैसा कि मैंने देखिए। अब मैं इसमें अमचूर भी ऐड कर दूँगी। ये पपीता हल्का सा मीठा होता है तो हमें ये खटाई थोड़ी ज़्यादा डालनी पड़ती है, और खटाई हमेशा आप बाद में ही डालिएगा, अदरवाइज़ आपके ये जो पपीते पकेंगे नहीं अच्छे से। तो देखिए, पपीते गलने के बाद ही मैंने खटाई डाली है। तो अब मैं इसे और थोड़ी देर ढक के पका लूँगी। ये अब ये देखिए, ऐसे हो गया, तेल छोड़ दिया है। अब मैं इसमें कटी हुई हरी धनिया बारीक डाल दूँगी। ये देखिए, यहाँ पर मैंने डाल दिया। मैं इसे अच्छे से चला लूँगी। यहाँ पर ये देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है। यहाँ पर मेरा papite ki sabji रेडी है। आप घर पे ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट्स करके लिखिएगा कि कैसी बनी। ये देखिए, मेरी रेडी है papite ki sabji.